Hello दोस्तों, compitition Mantra classes में आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ के पांच जिलों में जो है वैकेंसीज निकली हुई है जिला सहकारी केंद्रीय बैंक में, ठीक है, रायपुर, महासमुंद, बलौदाबाजार, धमतरी, गरियाबंद में। तो इसका पूरा डिटेल्स वीडियो देखेंगे कि आप फॉर्म जो है कैसे अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि फॉर्म जो है ऑफलाइन मोड है तो आपको भर के जो है कहाँ सबमिट करना है और यहाँ चयन सूची जो तैयार की जाएगी वो किस तरह से की जाएगी। तो यहाँ पे जो पोस्ट निकली है दोस्तों क्या चीज़ क्या है, लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर, विक्रेता और भृत्य यानी कि चौकीदार की जो है नियुक्ति यहाँ पे की जाएगी, जहाँ पे कुल जो है अंठावन पोस्ट हैं, ठीक है। जिले वाइज अलग अलग पोस्टों का विवरण जो है हम लोग आगे देखेंगे। उससे पहले जान लेते हैं दोस्तों कि आप ये जो पीडीएफ है उसको कैसे डाउनलोड करोगे, क्योंकि जो फॉर्म का प्रारूप दिया हुआ है वो जो है इसी पीडीएफ में आपको मिलेगा। तो उसके लिए आपको सर्च करना पड़ेगा J S K bank dot com, ठीक है। जे एस के बैंक डॉट जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। जिला सहकारी केंद्रीय बैंक रायपुर, ये वाला, यहाँ पे ये जो थ्री लाइन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका ये इंटरफेस खुलेगा, जहाँ पे यहाँ पे गैलरी के ऊपर में वैकेंसीज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसको क्लिक करने पर यहाँ पे आ जाएगी ये वाला इंटरफेस, ठीक है। इसको आप क्लिक करे हुए तो ये फॉर्म जो है आपका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। जिसी में जो है आपका फॉर्म भरने का जो फॉर्मेट है वो भी है, साथ में आपका विज्ञापन भी है। यदि आप सर्च नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मैं पहले से ही डाल चुका हूं। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और जो फॉर्म का फॉर्मेट है उसको फिल करके आपको कहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा दोस्तों, वो जो है यहाँ पे दिया हुआ है। समिति का नाम नगरगांव, रायखेड़ा, बरतोली, लखौली, खमतराई, ये रायपुर के लिए है। सभी अलग अलग जिलों के लिए जो है दिया हुआ है, वहीं आपको फिल करके सबमिट करना पड़ेगा। जिला सहकारी केंद्रीय बैंक मर्यादित की जो शाखा है यहाँ पे जगह का नाम जो है दिया गया है। अब पोस्टों की बात कर लेते हैं दोस्तों, जिला वाइज के कौन से जिला में जो है कितने कितने पोस्ट जो है निकाला गया है। तो ये जिला रायपुर में है, ठीक है। नगरगांव लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पोस्ट है, रायखेड़ा में भी लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक हैं, बरतोरी में भी एक पोस्ट और लखौली में एक पोस्ट। वहीं जरोद आरंग में जो है विक्रेता का पोस्ट है एक पोस्ट, खमतराई लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर एक है, टेकारी में भृत्य का है एक पोस्ट, परसदा में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का एक पोस्ट है, सारखी में भी लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर, सुंदरकेरा में विक्रेता का एक पोस्ट है, तोरला में भृत्य चौकीदार का एक पोस्ट है, टीला में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का एक पोस्ट, पटेवा में विक्रेता का एक पोस्ट, जामगांव में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पोस्ट और विक्रेता का भी एक पोस्ट है, ठीक है। वहीं पिपरौद में जो है लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का एक पोस्ट है। कुल जो है रायपुर में सोलह पोस्ट है यहाँ पे।
जिला धमतरी में जो है लोहरसी में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पोस्ट, कंडेल में भृत्य चौकीदार के एक पोस्ट, कुंडेल में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर एक पोस्ट, कुहकहा में एक पोस्ट है लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का, मंदरौद और बगौद में भृत्य का एक एक पोस्ट है, कातल बोर्ड में विक्रेता का एक पोस्ट, कुर्रा बागतराई में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पोस्ट और सेमरा में लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पोस्ट। टोटल नौ पोस्ट हैं दोस्तों धमतरी में। वहीं गरियाबंद में भी सोलह पोस्ट हैं टोटल, आप यहाँ पे डिटेल्स देख सकते हैं। और बलौदा बाजार में टोटल आठ पोस्ट है, ठीक है। महासमुंद में नौ पोस्ट हैं। तो शैक्षणिक योग्यता लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो है टेन प्लस टू है, यानी कि बारहवीं पास होना चाहिए, हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण, साथ ही diploma in computer application, computer में आपका डिप्लोमा होना चाहिए, बीसी या डीसीए चल जाएगी। विक्रेता हेतु भी टेन प्लस टू है, हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण तथा कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। यहाँ पे डिग्री नहीं मांगा गया है, सिर्फ कंप्यूटर का ज्ञान बोला गया है। भृत्य चौकीदार के लिए आठवीं कक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। पात्रता एवं अन्य शर्तें में आवेदक की आयु अठारह से पैंतीस वर्ष के बीच होनी चाहिए तथा यहाँ पे S T S C O B C महिला अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में छूट की पात्रता राज्य शासन के नियमानुसार होगी, यानी कि एस टी एस सी को तो पाँच साल मिलता है वो मिलेगी और ओ बी सी को तीन साल की छूट यहाँ पे है। साथ ही यहाँ पे जो है और बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, जैसे कि उसके खिलाफ कोई भी एफ आई आर वगैरह नहीं होना चाहिए, अभ्यर्थी मानसिक तथा शारीरिक रूप से स्वस्थ होनी चाहिए, नियुक्ति के पूर्व संबंधित थाने से पुलिस में आपराधिक रिकॉर्ड के संबंध में चरित्र सत्यापन कराना अनिवार्य होगा। जब नियुक्ति आपका होने वाली रहेगी, आपका चयन हो जाएगा उस समय, ठीक है। नियुक्ति के पूर्व संबंधित कर्मचारी से पच्चीस हजार रुपये का एफ डी आर संबंधित शाखा के सोसाइटी के पक्ष में जारी कर सोसाइटी एवं कर्मचारी का संयुक्त नाम से लिया जाना अनिवार्य होगा। यानी कि नियुक्ति के समय जब आपका चयन हो जाएगा तो उस समय आपको यहाँ पे पच्चीस हजार रुपये राशि जमा करनी पड़ेगी एफ डी आर के तहत, ठीक है। इसकी चयन प्रक्रिया समझ लेते हैं दोस्तों कि चयन प्रक्रिया कैसे होगी। तो लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो है कुल सौ अंक रहेगा, ठीक है। यहाँ पे पेपर नहीं होगी दोस्तों, सीधी भर्ती है। यहाँ पे जो सिलेक्शन है वो बारहवीं हायर सेकेंडरी परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर अधिकतम पचहत्तर अंक दिए जाएंगे, अर्थात प्राप्त प्रतिशत में पचहत्तर प्रतिशत अंक दिए जाएंगे। पचहत्तर प्रतिशत कहने का मतलब है दोस्तों कि जैसे आपका ट्वेल्थ में अस्सी परसेंट है, ठीक है, तो अस्सी परसेंट का जो है आपको पचहत्तर परसेंट नंबर दिया जाएगा, ठीक है। पचहत्तर परसेंट मतलब कि कितना हो जाएगा आपका, लगभग साठ परसेंट, यानी कि साठ अंक। जिसका अस्सी प्रतिशत है उसको साठ अंक जो है दिया जाएगा। साथ में मान्यता प्राप्त संस्थान से डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में प्राप्त अंकों के प्रतिशत पर अधिकतम 20 अंक दिए जाएंगे अर्थात प्राप्त प्रतिशत का 20% अंक दिए जाएंगे। अब आपका जो कंप्यूटर का जो डिग्री रहेगा डिप्लोमा, उसमें जितना भी आपका परसेंटेज बनेगा उसका जो है 20% अंक जो है यहाँ पे ऐड होगा, ठीक है। जैसे कि आपका सेम 80 है तो 80 का यदि हम 20% निकालते हैं, 80 गुणा बीस बटे सौ, तो कितना हो जाएगा आपके पास 16, यानी कि 16 और जोड़ा जाएगा। तो पहले हम लोग जब निकाले थे, सपोज आपके पास अस्सी अस्सी परसेंट है बारहवीं और डिप्लोमा दोनों में, तो पहले वाले जो निकाले थे उसका कितना आया था 60 नंबर, प्लस यहाँ से जो है डिप्लोमा भी, भी आपको एक अस्सी परसेंट है, तो आपका डिप्लोमा का जो है यहाँ पे ऐड हो जाएगा। डिप्लोमा का अस्सी परसेंट है तो 80 का बीस परसेंट कितना हो जाएगा 16, ठीक है। तो 16 नंबर यहाँ पे जोड़ दिया जाएगा, कुल योग हो रहा है छिहत्तर नंबर, ठीक है। यदि आपका अस्सी अस्सी परसेंट है तो छिहत्तर नंबर, इसी बेसिस पे जो है आपका सूची तैयार किया जाएगा। और साथ ही राज्य सहकारी संघ के सहकारी प्रबंध में पत्रोपाधि पाठ्यक्रम डिप्लोमाधारी को कुल प्राप्त अंकों के प्रतिशत पर अधिकतम पाँच अंक दिए जाएंगे अतः प्राप्त प्रतिशत के पाँच प्रतिशत अंक दिए जाएंगे, यदि आपके पास पत्रोपाधि पाठ्यक्रम या कोई भी डिप्लोमा उससे रिलेटेड है तो, ठीक है, सहकारी प्रबंध में। विक्रेता के लिए थोड़ा सा सिचुएशन अलग है दोस्तों। यहाँ पे जो बारहवीं है उसका जो है अस्सी अंक दिया जाएंगे, ठीक है, यानी कि अस्सी प्रतिशत दिया जाएगा, जितना भी आप पाए हैं परसेंट उसका एटी परसेंट, ठीक है। साथ में यहाँ पे जो कंप्यूटर का है वहाँ से जो है दस प्रतिशत अंक, जितना भी परसेंट है उसका दस प्रतिशत आप अपना निकाल सकते हैं। उसके बाद ही पूरे एनालिसिस करने के बाद फॉर्म फिल कीजिएगा। और यदि आप जो है सहकारी प्रबंध में पात्रोपाधि पाठ्यक्रम डिप्लोमाधारी हैं तो आपको दस प्रतिशत जितने भी वहाँ से जो नंबर गेन किए हैं उसका दस प्रतिशत जो है यहाँ पे ऐड होगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपका चयन सूची उसी नंबर के आधार पर तैयार किया जाएगा। वृत्त चौकीदार के लिए भी है दोस्तों, यहाँ पे जो है भर्ती के लिए कुल सौ अंक निर्धारित होगा, जो आवेदक को योग्यता में आठवीं प्राप्त अंकों के प्रतिशत के बराबर अंक दिए जाएंगे। यानी कि जो भृत्य है चौकीदार के पोस्ट के लिए दोस्तों आपका जितना प्रतिशत है उतना अंक आपको दिया जाएगा। जैसे कि आपका पचहत्तर प्रतिशत है तो आपको पचहत्तर अंक मिलेगा, अस्सी प्रतिशत है तो अस्सी अंक मिलेंगे, नाइन्टी परसेंट है तो नब्बे अंक आपको मिलेंगे और सौ अंक के बेसिस पे जो है आपका चयन सूची तैयार होगा, ठीक है। सोसाइटी में सीधी भर्ती लेके किसी भी पद पर भर्ती है तो साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। यहाँ पे साफ साफ बोल दिया गया है कोई भी साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। यहाँ पे वेतन भत्ते से संबंधित जो है जानकारी दिया गया है। लिपिक से कंप्यूटर ऑपरेटर चिकित्सा भत्ता सौ रुपये, आवास भत्ता दो सौ और प्रति माह अतिरिक्त जो है मानदेय है। अवर्ग के लिए आठ हज़ार सात सौ पचास, ब वर्ग में दिया है आठ हज़ार एक सौ पच्चीस, स वर्ग में सात हज़ार पाँच सौ और वर्ग में छः हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये। विक्रेता के लिए भी दिया है भत्ता सौ रुपये, आवास भत्ता दो सौ रुपये और आपकी सैलरी यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हैं। वृत्त के लिए दिया हुआ है पाँच हज़ार पाँच, सभी में जो है सभी वर्ग में पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे सैलरी रखा गया है।
ये स्टार्टिंग सैलरी रहेगी आपकी।
और यहाँ पे जो चयन सूची तैयार की जाएगी आपको जो है उसी वेबसाइट के थ्रू ही मिलेगी, J S K bank dot com पर ही, ठीक है। उसी वेबसाइट पर आपकी सूची तैयार होके अपलोड किया जाएगा। इसके लिए किसी भी अभ्यर्थी को जो है अलग से सूचना नहीं दिया जाएगा। अब आते हैं आवेदन का प्रारूप है दोस्तों, ठीक है। ये आपको उसी पीडीएफ में मिलेगा जहाँ से आप डाउनलोड करेंगे, ठीक है। इसमें जो है पूरी डिटेल्स आपको फिल करनी है, आवेदक का नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, आपकी एज, शैक्षणिक योग्यता जो है वहाँ पे भरना पड़ेगा, बोर्ड का नाम, उत्तीर्ण परीक्षा का नाम, प्राप्तांक, पूर्णांक, श्रेणी, कितनी श्रेणी से आप निकले हुए हैं, ये सभी चीज़ें, ठीक है। समिति में रिक्त जो है, रिक्त पद कौन सी आप डालेंगे उसको लिखना है, ठीक है। और वहाँ पे अध्यक्ष वगैरह का नाम भी दिया गया है, ठीक है। कौन सी शाखा में आप डाल रहे हैं उस ज़िले का जो नाम दिया गया है वहाँ पे उसको यहाँ पे फिल करना है, कौन से विकास खंड में आता है, तहसील में, जिला में, ठीक है, उसको आपको फिल करना पड़ेगा। उसके बाद एक और पेज है दोस्तों जिसमें अन्य अर्हता यदि आप कुछ और आ, किए हुए हैं तो यहाँ पे भर सकते हैं। सहकारी संस्था में कार्य करने का अनुभव, जाति प्रमाण पत्र संलग्न करना है, ठीक है। वर्ग कौन सा है आपका, जिला जहाँ के स्थायी निवासी हैं, स्थायी पता, वर्तमान पता। और यहाँ पे क्या क्या अटैच करना पड़ेगा दोस्तों, आपके पास जाति स्थायी, ठीक है, जिसमें पूरा सत्यापित हो, उसको यहाँ पे अटैच करना है। और जो भी डॉक्यूमेंट्स वास्तविक निवास प्रमाण पत्र है आपका, जो यदि चौकीदार के लिए है तो आठवीं का रिजल्ट, और बाकी जो पोस्ट में आप डाल रहे हैं तो बारहवीं का रिजल्ट यहाँ पे संलग्न करना पड़ेगा।
साथ ही आप जो कंप्यूटर डिप्लोमा किए हैं उसका रिजल्ट्स भी यहाँ पे अटैच करना पड़ेगा।
यदि आप किसी बैंक में काम कर चुके हैं, आपके पास अनुभव है तो उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे संलग्न करना पड़ेगा और उसका विवरण यहाँ पे देना पड़ेगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे अटैच कर रहे हैं, ठीक है। जितने भी डॉक्यूमेंट्स रहेगा फॉर्म के पीछे में अटैच करके आपको जो शाखा का नाम हम लोग देखे थे जिले वाइज, वहीं पे जो है आपको सबमिट करना पड़ेगा। यहाँ पे नाम आप पढ़ लीजिएगा, जिला वाइज यहाँ पे दिया हुआ है। यहीं पे जो है जिला सहकारी केंद्रीय बैंक मर्यादित पे आपके जाके जमा करना पड़ेगा फॉर्म को, ठीक है। और इसका जो चयन सूची है वो आपको उसी वेबसाइट में देखने को मिलेगा।
ध्यान रखिएगा इसका अंतिम तिथि तेरह अक्टूबर है।
तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में जो है टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।